हेलो दोस्तों, welcome to back my YouTube channel science academy hub पर आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज मैं लेके आया हूँ GNM वालों के लिए बहुत बड़ी इम्पोर्टेंट न्यूज़, क्योंकि जो स्टूडेंट जो मैं बता रहा हूँ वो न्यूज़ को फॉलो करेगा, यानी जो मैं बता रहा हूँ उस बात को फॉलो करेगा तो वो आगे पछताएगा नहीं। क्योंकि आज एक कुछ बड़ी जानकारी है आपके लिए, GNM वालों के लिए, जो आपके COLLEGE से संबंधित है, COLLEGE से संबंधित है। तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि मैं आपको भी अभी बताता हूँ कि क्या वो जानकारी है GNM वालों के लिए। वो जानकारी है कि जो GNM की जो कॉलेजेज है ना, वो COLLEGE INC से अप्रूव्ड है और कौन-कौन सी INC से अप्रूव्ड नहीं है, अप्रूव्ड नहीं है। तो आप बने रहिए हैं। और कौन RNC, यानी RNC तो RNC से तो सभी, यानी ये RNC मतलब rajasthan नर्सिंग काउंसलिंग से तो सभी COLLEGE अप्रूव्ड हैं, लेकिन INC मतलब इंडियन नर्सिंग काउंसिलिंग से कौन-कौन रजिस्टर्ड है या नहीं है, तो आप उन्हीं COLLEGE में, उन्हीं COLLEGE में एडमिशन ले, एडमिशन ले COLLEGE जो COLLEGE INC से अप्रूव्ड हो, क्योंकि जो अदर स्टेट में, अदर स्टेट में अपनी सेवाएँ देना चाहते हैं या नौकरी करना चाहते हैं, जो वैकेंसी निकलती है अ-, अदर स्टेट के अंदर उसमें जाना चाहते हैं, तो आप INC से अप्रूव्ड जो कोई भी COLLEGE हो वो COLLEGE चूज करें, तो आप यानी वही उसी COLLEGE के अंदर आप एडमिशन लें, तो ये आप सही रहोगे। क्योंकि आप अदर स्टेट में जाओगे तभी तो आप, नहीं तो RNC से अप्रूव्ड आप COLLEGE में लोगे, यानी RNC से जो रजिस्टर्ड कॉलेजेज है ना उनमें आप एडमिशन लोगे तो आप केवल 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 है ना राजस्थान के अंदर ही काम करोगे, राजस्थान से बाहर आपको कोई भी ना ही वहाँ पे आपको काम दिया जाएगा अदर स्टेट के अंदर। ये बहुत बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी है आपके लिए जो किसी ने नहीं बताई होगी, आज मैं बता रहा हूँ Science academy hub पर ये बात बताई जा रही है। तो आप प्लीज़ ऐसी न्यूज़ और जानकारी पाने के लिए मैं चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि आने वाली आगे की अपडेट पाने के लिए आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आपको पहले ही सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, इसलिए आप बेल आइकन पर क्लिक करें। तो आपको दिखाते हैं वो कौन-कौन सी COLLEGE हैं और क्या है।
INC से अप्रूव्ड है और कौन RNC से अप्रूव्ड है। RNC से तो अप्रूव्ड सभी COLLEGE RNC से तो अप्रूव्ड है, यानी राजस्थान नर्सिंग काउंसलिंग से तो अप्रूव्ड है, आप ले सकते हो लेना चाहते हो जो। और अभी तक कुछ नोटिफिकेशन भी जारी नहीं हुआ है काउंसलिंग से संबंधित, तो आपको अब दिखाते हैं आगे। तो आप ये देख ही रहे होगे कि इंडियन नर्सिंग काउंसलिंग ये लिस्ट है और 14 सितंबर 2022 को ये रिलीज हुई थी। तो आप ये देख लो इसमें क्या है, list of state nursing counselling recognised institute offering GNM programme, यानी ये GNM जो कॉलेजेज हैं जो INC से अप्रूव्ड हैं उनके लिए है। अंडर सेक्शन तेरह एंड चौदह of INC act of me academic act of the academic year 2022-23, ये 2022-23 की लिस्ट है जो INC से अप्रूव्ड COLLEGE है ना, GNM, GNM वाली वो है। तो आप बने रहिए मेरे साथ, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ कौन कौन सी GNM की COLLEGE अप्रूव्ड है कौन सी नहीं है। ये देख लो आप, ये राजस्थान की जो INC से, INC से अप्रूव्ड COLLEGE है वो आपको दिखा रहा हूँ कौन कौन सी INC से अप्रूव्ड कॉलेजेज हैं 2022-23 की। ये 3 फरवरी 2022 को आई थी राजस्थान वाली, तो आप देख सकते हो। प्राइवेट COLLEGE है Ananta college of nursing national highway, ये राजसमंद राजस्थान में है, ये INC से अप्रूव्ड है, 70 सीटें इसकी INC से अप्रूव्ड है। अनंता जनरल नर्सिंग स्कूल इसकी 60 प्राइवेट, एक गवर्नमेंट गवर्नमेंट है जो जोधपुर वाली गवर्नमेंट है ना, associated group of hospital school of nursing Mahatma Gandhi hospital, ये गवर्नमेंट इसकी 60 सीट है ना, 60 सीट, वो 60 सीट इसकी INC से अप्रूव्ड है। तो आप देख सकते हो INC से अप्रूव्ड कौन कौन सी है कौन कौन सी नहीं है। ये देख लो, एक गवर्नमेंट ये रही जो आपकी पाली के अंदर है, 60 सीट इसकी है। प्राइवेट की आप देख सकते हो कि कौन कौन सी प्राइवेट की है जी, INC से अप्रूव्ड प्राइवेट कौन कौन से COLLEGE हैं INC से अप्रूव्ड, तो वही COLLEGE आप में एडमिशन ले जो प्राइवेट में लेना चाहते हैं, वो प्राइवेट में लेना चाहते हैं ना, वो उन्हीं COLLEGE में ले जो INC से अप्रूव्ड है, क्योंकि वो आगे जब नॉरसेट की एग्ज़ाम दे दोगे ना आप, तो आप नॉरसेट की एग्ज़ाम आराम से दे सकते हो, आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी आगे, क्योंकि GNM के बाद आपको 1-2 साल का एक्सपीरियंस मांगेगा नॉरसेट के अंदर, और INC से अप्रूव्ड COLLEGE होनी चाहिए तभी आप जा सकते हो। ये आप देख सकते हो एक है ये जयपुर में है SMS, या आपकी SMS INC से अप्रूव्ड COLLEGE जो 100 सीटें हैं इसके अंदर INC से अप्रूव्ड। ये आपकी प्राइवेट आप देख सकते हो INC से अप्रूव्ड कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज केवल तीन बता रखी है। एक ये आप देख लो, दो और ये एक तीन, ये तीन कॉलेजेज हैं INC से अप्रूव्ड गवर्नमेंट, और बाकी सर सभी RNC से अप्रूव्ड है। और GNM के अंदर क्या है कि अस्सी परसेंट है, यानी अस्सी परसेंट तो फीमेल को सीट्स मिलेगी और बीस परसेंट बॉयज़ को। और जो भी नए स्टूडेंट आए हैं वो देख रहे हैं ये वीडियो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। और बेल आइकन पर क्लिक करिए जिससे सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा आगे की अपडेट पाने के लिए। जैसे अब कॉलेज, कॉलेज मिलेगी, अलॉट होगी तो उसका पता आपको चल जाएगा, सबसे पहले आपको पता चल जाएगा। इसलिए आप सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। Thank you.